दोस्तों, साल का सबसे बड़ा सूर्य ग्रहण चूंकि 14 अक्टूबर को लगने जा रहा है। 14 अक्टूबर को जो सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है, इस साल का सबसे बड़ा सूर्य ग्रहण 2023 का क्यों है? क्योंकि दोस्तों इस दिन शनिवार है, शनि अमावस्या है, पितृ अमावस्या है और इसी के साथ बहुत बड़े भयानक कंकड़ आकृति का सूर्य ग्रहण लगेगा। तो कब लगेगा? 14 अक्टूबर को लगेगा, दिन में लगेगा या रात में लगेगा? तो दोस्तों ये जो सूर्य ग्रहण है, आपने हमेशा सूर्य ग्रहण को दिन में लगते हुए सुने होंगे, लेकिन ये सूर्य ग्रहण भारत समय के अनुसार रात में लगेगा। ये जो सूर्य ग्रहण है भारतीय समय के अनुसार ये रात में लगेगा। क्या भारत में ये सूर्य ग्रहण दिखाई देगा? तो दोस्तों ये जो सूर्य ग्रहण है भारत में दिखाई नहीं देगा। क्या इसके सूतक काल मान्य है? तो इसके सूतक काल मान्य नहीं है। क्यों मान्य नहीं है? क्योंकि ये जो ग्रहण है रात्रिकालीन में लग रही, इसलिए भारत में दिखाई नहीं देगा, इसके सूतक काल मान्य नहीं होगा। लेकिन हाँ, इस ग्रहण के प्रभाव मानव जीवन पर जरूर होगा, राशि पर जरूर होगा। और ये ग्रहण कैसा रहेगा? तो दोस्तों ये जो अभी ग्रहण लगेंगे 2023 में सूर्य ग्रहण 14 अक्टूबर को, ये कंकड़ आकृति का सूर्य ग्रहण है और मानव जीवन पर इसका बहुत बड़ा प्रभाव पड़ेगा। इस दिन गर्भवती महिलाएं क्या करें, ये जानकारी इस वीडियो में बताऊंगा। क्या गर्भवती महिलाओं को सूर्य ग्रहण के समय खाना खाना चाहिए? क्या सूर्य ग्रहण में भोजन करना उचित होता है? सारे जानकारी इस वीडियो में बताऊंगा, ध्यान से सुनिए। दोस्तों Jyotish Shastra में ग्रहण का विशेष महत्व होता है। आप माने या ना माने, ग्रहण का जो प्रभाव होता है हमारे जीवन में जरूर होता है। लेकिन वैदिक पंचांग के अनुसार हर साल में सूर्य और चंद्र ये दोनों ग्रहण दो बार जरूर पड़ता है। जब जब सूर्य चंद्र ग्रहण पड़ता है तब तब इसके प्रभाव सभी लोगों के जीवन में पड़ता है। और पिछले वाले वीडियो में भी बताया हूं कि दोस्तों पेड़ पौधे मानव जाति के लिए जो ग्रहण है किसी न किसी प्रकार की घटना लेकर के जरूर आता है। अगर धार्मिक नजरिए से देखें तो ग्रहण एक प्रकार के दोस्तों अशुभ घटना है। और अगर हम वैज्ञानिक तथ्य को देखें तो इसे किसी भी प्रकार का ये जो होना स्वाभाविक ही क्रिया है। तो साल 2023 में चार ग्रहण होंगे और ये चार ग्रहण अभी जो है सूर्य ग्रहण एक पहले निकल चुके हैं दोस्तों, और ये दूसरे सूर्य ग्रहण है, एक चंद्र ग्रहण हो चुके हैं, एक चंद्र ग्रहण और बचे हैं। तो इस वीडियो में जानते हैं कि वास्तव में जो 14 अक्टूबर को जो सूर्य ग्रहण लगेंगे ये किस प्रकार के सूर्य ग्रहण हैं और इसके सूतक काल भारत में मान्य होंगे कि नहीं। तो दोस्तों इस वीडियो की पूरी जानकारी पाने के लिए एक बार इस वीडियो को पूरा जरूर देखना। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बाजू में बने बेल का आइकन को भी प्रेस कर लेना। और हाँ, कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव लिखना ना भूलना। दोस्तों वो कहते हैं ना कि अर्ध मृत्यु वो मरे जो कर्मा करे चंडाल का, काल भी उसका क्या करे जो भक्त हो महाकाल का। अब सभी भारतवर्षी सभी जो भगवान भोलेनाथ जी के भक्त हैं और निकट अभी दोस्तों जैसे सूर्य ग्रहण है इसके तत्पश्चात तुरंत आएंगे दोस्तों नवरात्रि। नवरात्रि के जो समय साधना के लिए बहुत ही उपयुक्त रहेंगे। माता रानी की खूब सेवा करना, खूब तरक्की मिलेंगे।
तो देखें जो 14 अक्टूबर को रात में आठ बज करके चौंतीस मिनट से ये जो ग्रहण है ये शुरू होगा, जो मध्य रात्रि दो बजकर के पच्चीस मिनट में समाप्त होगा और ये ग्रहण कंकड़ आकृति के सूर्य ग्रहण होगा। कंकड़ आकृति के सूर्य ग्रहण होगा जो अश्विन माह के अमावस्या तिथि पर लगेंगे। कौन से अश्विन महीने भी चले इसके अमावस्या तिथि पर लगेंगे। और खास बात ये दोस्तों, अश्विन मास की अमावस्या तिथि को लगने वाला सूर्य ग्रहण कन्या राशि और चित्रा नक्षत्र में लगेगा। ध्यान से सुनिए, कौन सी जो ग्रहण लग रहे हैं तो ये कन्या राशि और चित्रा ये नक्षत्र में लग रहे हैं। और इस साल दो सूर्य ग्रहण लगे हैं, एक अप्रैल के महीने में लगा था, जबकि अभी जो दूसरा सूर्य ग्रहण है ये चौदह अक्टूबर को ये कंकड़ आकृति सूर्य ग्रहण लगेंगे। ये वलयाकार सूर्य ग्रहण रहेगा जो कि भारत में नहीं लगेगा, अर्थात ये भारत में नहीं लगेगा। हालांकि दोस्तों साल का दूसरा सूर्य ग्रहण उपछाया ग्रहण है, ठीक है, अभी जो सूर्य ग्रहण है ये उपछाया सूर्य ग्रहण है, जिस वजह से इसके प्रभाव भारत में नहीं होगा। जो भी सूर्य ग्रहण लगेंगे इसके प्रभाव भारत में नहीं होगा। लेकिन भारतीय समय अनुसार जो ग्रहण है रात आठ बजकर के चौंतीस मिनट में जो शुरू होगा, जो कि रात्रि दो बजकर के पच्चीस मिनट तक रहेगा और इसके असर किसी भी राशि पर ज्यादा देखने को नहीं मिलेगा। जो इसके असर हैं, क्योंकि भारत में इसके सूतक मान्य नहीं हो रहे, इसलिए दोस्तों इसके प्रभाव आपके जीवन में नहीं पड़ेगा, लेकिन कुछ स्थानों पर इनके प्रभाव पड़ेंगे। इस जानकारी को पाने के लिए वीडियो को पूरा जरूर देखना। देखिए हमेशा कहता हूं अधूरे ज्ञान खतरनाक होता है और कोई भी जानकारी जो है दोस्तों व्यर्थ नहीं जाती। अभी नहीं तो वह जानकारी बाद में चल करके काम आते हैं। फिर आप लोग बहुत गूगल में यूट्यूब में सर्च करते हैं कि ग्रहण के प्रभाव होगा कि नहीं, कितने बजे लगेगा, कहां कहां दिखाई देगा, इसलिए इस वीडियो में सारी जानकारी मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं। तो क्या होता है सूर्य ग्रहण, पिछले वाले वीडियो में भी बताया था, इस वीडियो में भी जान लीजिए। तो दोस्तों हिंदू धर्म के अनुसार ग्रहण के सूतक काल का बड़ा जो है एक प्रकार के हम बोल सकते हैं सूतक काल बारह घंटे पहले लग जाता है, इसके बहुत ज्यादा महत्व होता है। और इसलिए दोस्तों इस दौरान कुछ भी शुभ कार्य नहीं किए जाते हैं, जैसे कि किसी भी प्रकार की विवाह है, गृह पूजन है, जो शुभ कार्य होते हैं, वाहन खरीदने बिल्कुल ही नहीं किए जाते। और हिंदू धर्म में ग्रहण का बड़ा महत्व होता है। दोस्तों खगोलिक और धार्मिक दोनों दृष्टि से जो सूर्य ग्रहण है, चंद्र ग्रहण है, ये महत्वपूर्ण घटना को लेकर के आते हैं। जब चंद्र पृथ्वी पर सूर्य के बीच से गुजरता है तो सूरज की रोशनी धरती तक पहुंच नहीं पाता, इसे हम जो है वैज्ञानिक तथ्य से सूर्य ग्रहण बोल सकते हैं। और अभी जो सूर्य ग्रहण कंकण आकृति का सूर्य ग्रहण लगेंगे। और कहते हैं दोस्तों जब चंद्रमा और पृथ्वी के बीच की दूरी इतनी होती है कि चंद्रमा सूर्य के एकदम बीचों बीच आ जाता है, तो ऐसी स्थिति में सूर्य के चारों तरफ एक रिंग नुमा आकृति बन जाता है। इस ग्रहण को वलय आकार का सूर्य ग्रहण कहते हैं। और अगर हम धर्म की दृष्टि से देखें तो दोस्तों राहु और केतु ये दोनों जो है, जो केतु है सूर्य को अपना ग्रास बनाता है, राहु जो है चंद्र को अपना ग्रास बनाता है। क्योंकि दोस्तों आप सभी लोगों को ये जो धार्मिक कथाएं पता है मैं कथा की ओर नहीं चलूँगा। तो राहु और केतु ये दोनों को ब्रह्मदेव के द्वारा और देवताओं के द्वारा ये आशीर्वाद प्राप्त है कि समय अनुसार अर्थात अमावस्या और पूर्णिमा तिथि पर ये सूर्य और चंद्र ये दोनों को अपना ग्रास बना सकते हैं। अब जानते हैं कहां कहां दिखाई देगा ये जो जो चौदह अक्टूबर के सूर्य ग्रहण लग रहे हैं ये, तो थोड़ा सा जान लें। तो दोस्तों ये जो ग्रहण है दक्षिण अमेरिका के क्षेत्रों को छोड़ करके, दक्षिण अमेरिका के क्षेत्रों को छोड़ करके दोस्तों ये उत्तरी America, Canada, British Virgin, England, Guatemala, Mexico, Argentina, Colombia, Cuba, Barbados, Peru, Antigua, Venezuela, Jamaica, Haiti, Paraguay, Brazil, Dominica, Bahamas आदि जगहों पर बहुत ही आसानी से लोग देख पाएंगे, क्योंकि दोस्तों वहां पे दिन रहेंगे और हमारे भारत में रात्रिकालीन रहेंगे। दोस्तों ये ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा। आप लोगों को मन में ये प्रश्न नहीं उठाना है कि ये ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा तो इसके कोई असर हमारे जीवन पे नहीं पड़ेंगे। देखिए ये ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देंगे, लेकिन इसके असर आपके जीवन में या फिर राशियों पर जरूर पड़ेंगे, क्योंकि दोस्तों सूर्य एक है, राहु एक है, न कि अनेक। चाहे आप विदेश में ग्रहण जो है पकड़े हो, चाहे हमारे भारतवर्ष में ग्रहण पकड़े हो, राशि पर जरूर इसके प्रभाव पड़ते हैं। तो भारतवर्ष में ग्रहण दिखाई नहीं देंगे, इसलिए हमारे धर्मशास्त्र कहते हैं सूतक काल्य, और जो ग्रहण लग रहे हो मान्य नहीं होंगे, लेकिन इसके असर मानव जीवन पर देखने को मिलेंगे। ग्रहण के समय आठ बजे के लमसम ग्रहण जो पकड़ने जा रहे तो एक काम करना, इससे पहले आप भोजन कर लीजिए। साथ ही साथ ग्रहण के समय मंत्रों का जाप करेंगे, चाहे विदेश में भी जो है ग्रहण लगे, आपको मंत्र का उतना ही प्रभाव मिलेंगे जितना कि ग्रहण वाले जो देश में मंत्र का जाप करेंगे। तो आप जो है मंत्रों का लाभ ग्रहण के समय में जरूर लीजिए। मंत्र का चमत्कार ग्रहण के समय में जल्दी देखने को मिलते हैं, मंत्र जल्दी सिद्ध होते हैं। और हो सके तो ग्रहण के कुप्रभाव से बचने के लिए हनुमान चालीसा का जरूर पाठ करें, बजरंग बाण का पाठ करें। अब जानते हैं कि इस सूर्य ग्रहण से लोगों के जीवन में क्या तकलीफ आएंगे, क्या वास्तव में सूर्य ग्रहण जो है भारतवर्ष के लिए नुकसान रहेंगे या फिर भारतवर्ष के लिए सेफ रहेंगे। तो एक बात जान लीजिए, जो सूर्य ग्रहण लगता है दोस्तों वो मानव जीवन के लिए परेशानी लेकर के आता है, और जो सूर्य ग्रहण लगता है किसी न किसी भी प्रकार के मानव जीवन है, जो प्रकृति है, उनके लिए एक प्रकार की आपदा लेकर के आती है। तो दोस्तों Jyotish Shastra के अनुसार अगर देखें तो अभी जो चौदह अक्टूबर का सूर्य ग्रहण है ये प्रकृति आपदा प्रकृति आपदा लेकर के आएंगे, समय से ज्यादा प्रकोप देखने को मिलेंगे और इसमें भूकंप है, बाढ़ है, सुनामी है, विमान दुर्घटना है, किसी बड़े गुनाहगार का देश में वापस आने का संकेत मिल रहा है और प्राकृतिक आपदा में जनहानि कमी होने की संभावना होती है। फिल्म एवं राजनीति से दुखद समाचार मिल सकते हैं और व्यापार में तेजी आएंगी और बीमारी में भी कमी आएंगी, रोजगार के अवसर भी बढ़ेंगे। और दोस्तों आय में इजाफा होगा, वायुयान दुर्घटना होने की संभावनाएं इस ग्रहण के प्रभाव से पूरे विश्व में राजनीतिक अस्थिरता, यानी कि दोस्तों राजनीतिक माहौल उच्च होगा, राजनीतिक आरोप प्रत्यारोप ज्यादा होंगे, सत्ता संगठन में बदलाव होंगे, पूरे विश्व में सीमा पर तनाव शुरू हो जाएंगे, देश में आंदोलन, हिंसा, धरना, प्रदर्शन, हड़ताल, बैंक घोटाला, वायुयान दुर्घटना जो है, विमान में खराबी, उपद्रव और आगजनी की स्थिरता बन सकती है। लेकिन दोस्तों ये सब घटना जो जहां पे लग रही है सूर्य ग्रहण उन देशों में देखने को मिलेंगे। ये जो जितने भी अभी हम प्राकृतिक आपदा बोले हैं, जितने भी दुर्घटना बोले हैं, ये भारतवर्ष में दिखाई नहीं देंगे। लेकिन हाँ, आप में से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बोलेंगे कि सूर्य तो एक ही है, चाहे यहाँ लगे चाहे वहां लगे, चाहे विदेश में क्यों ना लगे, इसके प्रभाव मानव जीवन पर पड़ता है। तो इसके दुष्प्रभाव से कैसे बचे? अगर आपको लग रहे हैं तो देखिए भारतवर्ष में रात्रिकालीन रहेंगे। सूर्य ग्रहण दोस्तों तभी अपना प्रभाव दिखाता है जब आप सूर्य ग्रहण के रोशनी में जाइए फिर बाहर निकले, क्योंकि यहाँ चंद्र दिखाई देंगे। तो एक काम जरूर करना, अमावस्या के दिन, अमावस्या के दिन चंद्र भी दिखाई नहीं देते, क्षमा चाहूंगा। तो आप सब क्या कर सकते हैं, प्रातःकाल नवरात्रि भी शुरू हो जाएंगे, तो ग्रहण के समय जब ग्रहण समाप्त हो जाएंगे तो प्रातःकाल जो है स्नान ध्यान इत्यादि करके आना। इसके बाद आप अपने घर में, अपने घर को ग्रहण के प्रभाव से बचाने के लिए ग्रहण से पूर्व अर्थात दोस्तों 14 अक्टूबर को दिन के ही समय 11 बजे के आसपास से काम करना, जो है स्नान ध्यान करने के बाद गोबर की थोड़ी थोड़ी बूंदे, गोबर की थोड़ी थोड़ी बूंदे आप अपने घरों में जो है दोस्तों लगा देना, ये ग्रहण के कुप्रभाव से बचाते हैं। दूसरी बात दोस्तों, एक काम करना, आप जो है गंगा जल का छिड़काव पूरे घर में कर देना। गंगा जल जिस स्थान में छीटा हुआ होता है वहां पे ग्रहण का प्रभाव बिल्कुल नहीं होता। इसके बाद दूसरे दिन अर्थात प्रातःकाल 15 अक्टूबर को नवरात्रि शुरू होने वाले हैं। तो नवरात्रि शुरू होने वाले तो सर्वप्रथम तो आपको अपने घर में गंगा जल, गोमूत्र इत्यादि का छिड़काव करने, धूप धूप का धुएं दिखा देना है। इसके बाद दोस्तों आप जो है अपने घर में भगवान शंकर जी की पूजा करना, शिवलिंग में जो है जल चढ़ाना और उस जल को पूरे घर में छिड़काव करना, आपके घर पवित्र बने रहेंगे, ग्रहण का कुप्रभाव आपके घर में बिल्कुल नहीं पड़ेंगे। आइए दोस्तों इस वीडियो में जानते हैं क्या गर्भवती महिलाओं को सूर्य ग्रहण के समय भोजन करना चाहिए। तो अगर धर्मशास्त्रों के माने तो सूर्य ग्रहण के समय गर्भवती महिलाओं को भूल करके भोजन नहीं करना चाहिए। भोजन क्यों नहीं करना चाहिए? अगर गर्भवती महिला सूर्य ग्रहण के समय भोजन करती हैं तो उनके पेट में पलने वाले बच्चे कमजोर होते हैं। दोस्तों सूर्य ग्रहण के समय मनुष्य के तीन नाड़ी होती हैं दोस्तों, जिसमें दो नाड़ी मुख्य हैं, जैसे कि सूर्य नाड़ी और चंद्र नाड़ी। अगर सूर्य ग्रहण लगते हैं तो हमारे सूर्य नाड़ी कमजोर हो जाते हैं, चंद्र ग्रहण लगते हैं तो हमारे चंद्र नाड़ी शरीर के कमजोर हो जाते हैं। तो दोस्तों इस दौरान अगर गर्भवती महिला अगर भोजन करती हैं तो उनके सूर्य नाड़ी कमजोर होती है, क्योंकि सूर्य ग्रहण के कारण सूर्यदेव जो है पीड़ित होते हैं, तो सूर्य नाड़ी सभी लोगों के कमजोर होते हैं। तो इस समय अगर माता बहनें भोजन करें तो उनके पेट में पलने वाले जो बच्चे हैं उन उनको बहुत ही ज्यादा नुकसान होता है। माता बहन इस दिन व्रत न रखे, लेकिन जिस समय ग्रहण लगे हैं आप उस समय भोजन ना करें, ग्रहण के बाद खा सकते हैं। ग्रहण के पहले भी आप जो है तुलसी के पत्ते के साथ भोजन ग्रहण कर सकते हैं, जल पी सकते हैं, इसमें कोई संदेह, इसमें किसी भी प्रकार का कोई दोष नहीं है। इसके बाद गर्भवती महिला के साथ साथ जैसे जो लोग रोगी हैं, रोगी को भी धर्मशास्त्र हमारे कहते हैं कि ग्रहण के कुप्रभाव इनके जीवन में नहीं पड़ते हैं, रोगी भी जो है भोजन ग्रहण कर सकते हैं या फिर जल पी सकते हैं, इसमें दोष नहीं है। आशा करता हूं कि प्राचीन ज्ञान चैनल के माध्यम से आप सभी लोगों को जो इस ग्रहण के बारे में जानकारी बताया हूं, ये जानकारी आपके जीवन में मंगलमय एवं कल्याणकारी साबित जरूर होंगे। लेकिन हाँ, एक बात और जान लीजिए, फिर मैं वीडियो समाप्त करूंगा। ये जो ग्रहण है कन्या राशि पर पड़े हैं, तो कन्या राशि के जितने भी जातक हैं उनके जीवन में थोड़ा बहुत नुकसान देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि ये जो ग्रहण है कन्या राशि के लोगों पर पड़े हैं। तो थोड़ा सा कन्या राशि वाले जो लोग हैं ज्यादा विवाद वाद विवाद करने से बचना और ज्यादा से ज्यादा जो है धार्मिक चीजों में अपना पैसा इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट करना। इस समय अगर आप शेयर मार्केट में पैसा लगाते हैं या फिर कोई भी कार्य क्षेत्र करने जा रहे हैं तो ग्रहण के पंद्रह दिनों तक आप जो बिल्कुल मत करना, थोड़ा सा सावधान रहना, सतर्क रहना, क्योंकि ग्रहण जो जो समय लगे होते हैं ये आंशिक रूप से हमारे मस्तिष्क पर इनके कुप्रभाव बच बसते हैं और किसी न किसी भी प्रकार के ये हमारे जीवन में ये दुर्घटना लेकर के आते हैं, परेशानी लेकर के आते हैं, चाहे मानसिक परेशानी हो चाहे शारीरिक परेशानी हो। तो आप जो है आप सभी लोग सावधान रहिए, सतर्क रहिए और परेशान मत होइए। ग्रहण का कुप्रभाव भारत के लोगों पर नहीं पड़ेंगे, परेशान नहीं होना। लेकिन हाँ, कुछ कुछ लोगों पर देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि जो लोग शराब इत्यादि का अत्यधिक सेवन करते हैं ग्रहण के समय, ऐसे लोगों पर। तो आशा करता हूं कि दोस्तों आज की इस वीडियो में बताया गया जानकारी आपके जीवन में मंगलमय एवं कल्याणकारी सभी जरूर होंगे। वीडियो अच्छे लगे तो इसे अपने तक सीमित मत रखना, इसे आगे जरूर शेयर करना। दोस्तों आपके एक शेयर किसी के जीवन में खुशहाली ला सकते हैं। आज की जानकारी बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।